आज के खबरनामा के प्रायोजक हैं Shri Krishna group of institutions Ahmednagar Sitapur.
नमस्कार, आप देख रहे हैं आई इंडिया और मैं हूं पंकज सिंह गौर। पेश है सीतापुर की सुर्खियों वाला खबरनामा। अयोध्या में राम मंदिर के नींव पूजन को लेकर सीता की नगरी सीतापुर भी झूम रहा है। सीतापुर का मंदिर निर्माण के लिए हुए संघर्ष से गहरा नाता है। भाजपा नेता एल के आडवाणी की अगुवाई में चले राम मंदिर आंदोलन में जनपद के सैकड़ों लोगों ने हिस्सा लिया था। इसके बाद नवंबर 2018 में धीरेन्द्र शुक्ला मोनू, गोविंद सहाय गुप्ता, अनुराग रोशन, अभिमन्यु, आशीष शास्त्री, अंबु शुक्ला, पिंकू गुप्ता, राकेश सक्सेना, आकाश मिश्रा, शिवम भरद्वाज, सहज गुप्ता, स्वर्गीय गौतम गुप्ता, शरद तिवारी, अभिलाष मिश्रा, संकल्प सोनकर, विजय सेठ, अजय त्रिवेदी, राम फेरे कश्यप, अभय राठौर, राकेश जायसवाल, सचिन राठौर, सौरभ पांडे, सागर जायसवाल, रत्नेश तिवारी, विनय मिश्रा, नरेश राजपूत, आनंद वर्मा, आकाश निषाद आदि राम मंदिर मॉडल का निर्माण करवाया था और जन आंदोलन खड़ा करने के लिए मॉडल के साथ यात्रा भी निकाली थी। इसके बाद मॉडल को अयोध्या के महंत नित्य गोपाल दास को सौंपा था। मंदिर निर्माण को लेकर अयोध्या में आयोजित कार्यशाला में भी सीतापुर का मॉडल रखा गया था। घरों पर टीवी देखकर अयोध्या में राम मंदिर नींव पूजन का साक्षी बने, बाहर जश्न मनाने की कोशिश करेंगे तो महंगा पड़ेगा। सीओ सिटी योगेंद्र सिंह और कोतवाल टीपी सिंह ने कोतवाली परिसर में हिंदूवादी संगठनों के साथ हुई बैठक में साफ कह दिया है कि धारा 144 लागू है, ऐसे में सामूहिक जश्न मनाने की अनुमति नहीं है। हालांकि संगठनों के पदाधिकारियों ने चौराहों पर दीप जलाकर जश्न मनाने का दबाव बनाकर पुलिस को राजी करने का प्रयास किया, लेकिन बात नहीं बनी। बैठक में आजाद हिंद भगत संगठन के अभिमन्यु, विश्व हिंदू परिषद के विपुल सिंह, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के पुष्पेंद्र वाजपेयी आदि मौजूद रहे।
अयोध्या में न्यू पूजन की सुरक्षा व्यवस्था में सीतापुर पुलिस की ड्यूटी लगाई गई है। जिले से चार क्षेत्राधिकारी, पाँच निरीक्षक, पंद्रह उप निरीक्षक समेत इकहत्तर सिपाही और दस एलआईयू कर्मी अयोध्या भेजे गए हैं। साथ ही जिले में तैनात करने के लिए पुलिस बल की पर्याप्त व्यवस्था की गई है। शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस मंगलवार से ही सक्रिय हो गई। एसपी आरपी सिंह ने लखनऊ बॉर्डर पर तो अन्य अधिकारियों ने जिले के अलग अलग बॉर्डर पर चेकिंग अभियान चलाया। वन विभाग मिश्रित क्षेत्र को बाघ की दहशत से छुटकारा नहीं दिला पा रहा है। ग्राम पंचायत लश्करपुर में बाघ के पदचिन्ह देखे जाने के चलते एक बार फिर क्षेत्र में दहशत फैल गई है। वन विभाग बाघ को पकड़ने की कोशिशों में लगा है, पिंजरा भी लगाया गया है। फॉरेस्टर एस एन शुक्ल ने ग्रामीणों को एहतियात बरतने की हिदायत दी है। उन्होंने बताया कि घर से अकेले निकलना खतरनाक हो सकता है। पूर्व प्रधान जयंत यादव ने बताया कि बाघ की आमद से ग्रामीण दहशत जदा हैं। बता दें, विगत दिनों मिश्रित क्षेत्र के बरेठी गांव में बाघ की आमद हुई थी। काम्बिंग के दौरान बाघ वनकर्मी अनिल कुमार घायल भी हो गए थे। बाघ गोमती नदी पार करके भाग गया था। कोरोना की तमाम बंदिशें सोमवार रात को शिव भक्तों की भक्ति में लीन होने से रोक नहीं पाईं। राष्ट्र संरक्षण परिषद के बैनर तले शिव भक्तों ने ऑनलाइन भजन संध्या का आयोजन किया। इसमें नीलम पचौरी, मगन गर्ग, नीरा शर्मा, आराध्या, मृदुल अग्निहोत्री, कविता बालियान, दीप्ति शुक्ला, प्रतिभा शर्मा, पूजा मल्होत्रा, लक्ष्मी वर्मा, दिशा तोमर, गीता सक्सेना व सुनीता यादव के साथ ही विभिन्न प्रदेशों के शिव भक्तों ने भजन पेश किए। संगीतमय प्रस्तुतियों को देखकर मन मंत्रमुग्ध हो गया। कोरोना काल में रोटरी क्लब लगातार सामाजिक जिम्मेदारियों को निभाते हुए जनमानस को महामारी से बचाने के लिए प्रयासरत है। क्लब ने मंगलवार को शहर के आर्य कन्या इंटर कॉलेज में बालिकाओं को मास्क उपलब्ध करवाए। क्लब के अध्यक्ष डॉक्टर प्रवीण गुप्ता व प्राचार्य डॉक्टर ज्ञानवती दीक्षित ने बालिकाओं को कोरोना से बचाव के लिए टिप्स दिए। उन्होंने बताया कि संक्रमण से बचने के लिए दिन में कई बार हाथ धोना जरूरी है। कार्यक्रम में मोहित अग्रवाल व राजीव मल्होत्रा के साथ ही विद्यालय के कर्मचारी मौजूद रहे। सेवता के वार्ड नंबर चौदह का मुख्य रास्ता बदहाली पर आंसू बहा रहा है। रास्ते में जगह जगह गड्ढे हैं और उनमें पानी भरा है। आवागमन में परेशानी हो रही है। ग्रामीणों ने बताया कि रास्ता पिछले पांच वर्षों से खराब है। प्रधान से कई बार जर्जर मार्ग बदलवाने की मांग की गई, लेकिन प्रधान ने रास्ता नहीं सही करवाया।
समय के साथ ही ग्रामीण अंचलों में भी कोरोना का कहर बढ़ता जा रहा है। सिधौली के बाड़ी गांव में 70 वर्षीय दादी के साथ ही 10 वर्षीय पोता की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। रिपोर्ट आने से पहले ही दोनों का इलाज लखनऊ के एक अस्पताल में चल रहा है। गांव में केस मिलने से ग्रामीण दहशत में हैं। प्रशासन ने गांव को हॉट स्पॉट बना दिया है। प्रशासन के रवैये से बिरला इंटर कॉलेज हरगांव में नई समस्या खड़ी हो गई। एक तरफ विद्यालय में दाखिला प्रक्रिया चल रही है, वहीं विद्यालय के एक हिस्से को क्वारंटीन सेंटर बना दिया गया है। ऐसे में शिक्षक अभिभावक सहमे हुए हैं। शिक्षक सोमनाथ तिवारी व सुभाष चंद्र राजपूत ने बताया कि विद्यालय में क्वारंटीन सेंटर बनाया जाना खतरे से खाली नहीं है। शिक्षकों के साथ ही विद्यार्थी संक्रमित हो सकते हैं। क्वारंटीन सेंटर बनाए जाने की सूचना जिला विद्यालय निरीक्षक को दे दी गई है। प्रशासनिक अधिकारी फोन नहीं उठा रहे हैं। मक्का की फसल में लाइलाज कीट बीमारी घर कर गया है। फसल की सोकी को विदेशी कीट फॉल आर्मी वर्म चट किए जा रहा है। कृषि विज्ञान केंद्र कटिया के वैज्ञानिक डीएस श्रीवास्तव ने बताया, सबसे पहले इस कीट को उत्तर अमेरिकी देशों ने ट्रेस किया था। कई देशों की सीमा पार करके अब यह भारत आ गया है। इसे प्रति हेक्टेयर 130 ग्राम इमामेक्टिन बेंजा 8 को 200 लीटर पानी में घोलकर फसल पर छिड़काव करते हुए नियंत्रित किया जा सकता है। बाकी यह कीट नया है, ऐसे में इससे बचाव के लिए विभिन्न संस्थानों में अनुसंधान चल रहा है। पाँच दिनों के बाद कोरोना ने कुछ राहत दी है। मंगलवार की सुबह आई रिपोर्ट में 22 नए केस मिले हैं। इनमें 11वीं वाहिनी पीएससी में 8, द्वितीय वाहिनी पीएससी व 27वीं वाहिनी पीएससी व सिधौली के बाड़ी में दो दो और जिला कोषागार कार्यालय इसरौली, मधवापुर, पक्का बाग व कुड़वा में एक एक मरीज शामिल हैं। सीतापुर में कुछ गैर जनपदों के व्यक्तियों की जांच हुई थी, इनमें पांच की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बता दें अब तक 24,606 जांच हुई हैं, बाईस हजार चार सौ तिहत्तर रिपोर्ट निगेटिव और 636 पॉजिटिव आई हैं। विकास भवन के बाद कोरोना ने कोषागार कार्यालय में दस्तक दे दी है। कार्यालय का एक फोर्थ क्लास कर्मचारी कोरोना पॉजिटिव निकला है। कर्मचारी को कोविड अस्पताल में भर्ती करा के कोषागार कार्यालय को सील कर दिया गया है। आसपास के स्टाम्प विक्रेताओं की दुकानों को भी बंद करा दिया गया है। कार्यालय का सैनिटाइजेशन कराया जा रहा है।
महोली में मिठाई दुकानदार के कोरोना पॉजिटिव मिलने से हड़कंप मच गया है। मिठाई की दुकानों को बंद कर दिया गया है। सीएससी प्रभारी डॉक्टर इमरान अली व खाद्य निरीक्षक पुलिस बल के साथ मिठाई की दुकानों पर पहुंचे और दुकानें बंद कराकर सबकी एंटीजन किट 25 लोगों की जांच कराई। इनमें एक दुकानदार पॉजिटिव निकला, उसे एल वन अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, देखते रहिए आई इंडिया। राम मंदिर निर्माण को लेकर सीतापुर को गौरवान्वित करने वाली खबर है। लहरपुर निवासी सुन्नी वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष जुफर अहमद फारूकी को राम मंदिर की नींव पूजन कार्यक्रम का न्योता मिला है। उन्हें विशेष आमंत्रित सदस्य के तौर पर बुलाया गया है। फारूकी को न्योता मिलने से लहरपुर के साथ ही पूरे जनपद में खुशी की लहर है। बता दें, जनपद के एकमात्र व्यक्ति हैं जिन्हें नींव पूजन कार्यक्रम का न्योता दिया गया है। धर्मनगरी नैमिष से दुखद समाचार है। हनुमानगढ़ी के महंत बजरंग दास की माता का निधन हो गया है और अंतिम संस्कार भी कर दिया गया है। उनका इलाज लखनऊ के एक अस्पताल में चल रहा था। सांसद अशोक रावत, व्यास पीठाधीश अनिल शास्त्री, जगदाचार्य स्वामी देवेंद्रानंद सरस्वती, काली पीठाधीश गोपाल शास्त्री, पहला आश्रम महंत बजरंग दास, चक्रतीर्थ पुजारी राजनारायण पांडे, पुजारी लाल बिहारी शास्त्री, मनीष शास्त्री, प्रबंधक सूत गद्दी, विधायक रामकृष्ण भार्गव, पूर्व जिला पंचायत उपाध्यक्ष मुनेंद्र अवस्थी आदि ने शोक व्यक्त किया है। कोरोना काल में गरीबों को भोजन वितरण करने के लिए सीतापुर टैक्स बार एसोसिएशन को अन्नपूर्णा सेवा संस्थान ने सम्मानित किया है। संगीत महाविद्यालय में आयोजित कार्यक्रम में संस्थान के अध्यक्ष अनिल द्विवेदी ने बार के सचिव अमित राठौर को सम्मान पत्र प्रदान किया। इस मौके पर सूरज राय, शैलेंद्री तिवारी आदि मौजूद रहीं।
बाढ़ पीड़ितों तक राहत पहुंचाने के लिए चलाई जा रही eye india की मुहिम रंग लाने लगी है। सत्ताधारी व विपक्षी पार्टी के नेता पीड़ितों को मदद पहुंचाने में सक्रिय हो गए हैं। पूर्व विधायक महेंद्र कुमार सिंह झीन बाबू ने गोलोक कोडर, लोधपुरवा, रामलालपुरवा, संतराम, बसंतापुर, हुसैनपुर खानी, श्यामनगर व सुंदरनगर गांव का भ्रमण करके पीड़ितों को मदद उपलब्ध कराई। पूर्व विधायक हुसैनपुर खानी भी पहुंचे। यहां उन्होंने ज्ञानचंद्र को ढांढस बंधाया। गत रविवार को ज्ञानचंद्र के तीन वर्षीय बेटे की पानी में डूबने से मौत हो गई थी। इससे पहले भी पूर्व विधायक महेंद्र कुमार सिंह झीन बाबू रामपुर मथुरा इलाके में बाढ़ पीड़ितों का हालचाल जानने पहुंच चुके हैं। उनके साथ पवन सिंह, सीताराम यादव, पारसनाथ निषाद, रामेंद्र पांडे, भानु सिंह, मिठाई लाल, विकास मौर्य, अंशुमान मौर्य, मुबारक अली, शफीक, दीन बंधु यादव, महाराज दीन यादव, राजू सिंह आदि मौजूद रहे। मिश्रिख ब्लॉक के बिलरिया ग्राम पंचायत के ग्रामीणों ने पंचायत घर और शौचालय बिलरिया में ही बनवाने की मांग की है। इस मांग के समर्थन में ग्रामीणों ने उप जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया। जितेंद्र कुमार, सुनील कुमार, प्रहलाद, जगदीश, मायाराम, कल्लू आदि ने बताया कि प्रधान राजनीतिक लाभ लेने के लिए पंचायत घर व शौचालय टांडा गांव में बनवाने की कोशिश में लगे हैं। एसडीएम राजीव पांडे ने बताया कि कानून गो से प्रकरण की जांच कराई जा रही है। सीतापुर के गांजरी क्षेत्र में बाढ़ व कटान की समस्याएं कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। नदियों का जलस्तर घटने लगा है, लेकिन गांवों से पानी अभी नहीं पूरी तरह निकल पा रहा है। महमूदाबाद, लहरपुर व बिस्वा तहसील के करीब सवा सौ गांवों में पानी भरा है। इन गांवों के लोग नारकीय जीवन बिताने को मजबूर हैं। पानी भरने के चलते शौचालय ब्लॉक हो गए हैं, खाद्यान्न भी भीग गया है, फसलें तबाह होने से पशुओं को चारा भी नहीं मिल रहा है। उधर सरकारी मशीनरी पीड़ितों को मदद पहुंचाने के नाम पर सिर्फ खाना पूर्ति कर रही है। ऐसे में पीड़ितों की समस्याएं और बढ़ती जा रही हैं। महमूदाबाद एसडीएम गिरीश कुमार झा ने बताया कि प्रभावित सात ग्राम पंचायतों में एक हजार तिरपाल के साथ खाद्य सामग्री बांटी गई है। वहीं तहसीलदार बिस्वा राजकुमार गुप्त ने बताया कि प्रभावित गांवों में ग्यारह सौ तिरपाल बांटे गए हैं। लहरपुर तहसील के गांव मीतमऊ परेवा व सितोही गांव में एक सप्ताह से पानी भरा है। पांच दिन पहले तहसील प्रशासन ने लाई चना बंटवाया था। इसके बाद पीड़ितों को कुछ नहीं दिया गया। नाव न होने से ग्रामीण बाहर भी नहीं निकल पा रहे हैं। ग्रामीण उदय प्रताप भार्गव ने बताया कि पीड़ित खाली पेट दिन काट रहे हैं। पानी भरने के चलते गांव चक्किया भी बंद है। लहरपुर के एसडीएम रामदरस राम ने बताया कि पीड़ितों को 600 तिरपाल और लाई चना उपलब्ध कराया गया है। प्रशासन बाढ़ पीड़ितों को मदद देने में किस कदर लापरवाही करता है, इसकी बानगी तहसील लहरपुर के नकहा व सतोही के बाढ़ पीड़ित हैं। मुरली, नीरज, चंद्रमा, मनोज, रामलखन, तीरथराम, विनोद कुमार, बांकेलाल, अवधराम, शिवपूजन, पप्पू सहित अड़सठ ग्रामीणों के घर पिछले वर्ष शारदा की कटान में बह गए थे। अभी तक ग्रामीणों को आवास नहीं मिला है। पूर्व जिला पंचायत सदस्य उदय प्रताप भार्गव ने इस मामले को लेकर जिला अधिकारी अखिलेश तिवारी से भी गुहार लगाई, लेकिन कोई काम नहीं आई। फिर उन्होंने एसडीएम लहरपुर को भी मामले से अवगत कराया, लेकिन उनके द्वारा भी कोई सुनवाई नहीं की। अब ग्रामीणों ने मुख्यमंत्री को पत्र भेजकर आवास दिलाए जाने की मांग की है। पत्र में ग्रामीणों ने लेखपाल पर भी गंभीर आरोप लगाए हैं। उमस भरी गर्मी में पीपी किट पहनना स्वास्थ्य कर्मियों के लिए मुसीबतों भरा हो गया है। सोमवार को आंख अस्पताल के क्वारंटीन सेंटर में पीपी किट पहनकर जांच कर रहे लैब टेक्नीशियन रवि त्रिपाठी बेहोश होकर गिर गए। उन्हें देखने के लिए भीड़ लग गई। एसीएमओ पीके सिंह ने बताया कि रवि उमस की वजह से बेहोश हो गए थे, परेशानी वाली कोई बात नहीं है। कोरोना की जंग से सेहत महकमा का अजब गजब हाल है। इसका जीता जागता उदाहरण रेउसा ब्लॉक के बसंतीपुर की रजनी का प्रकरण है। बता दें, रजनी गर्भवती है। वह 28 जुलाई को बीसीएम अस्पताल में डिलीवरी के लिए भर्ती होने आई थी। बीसीएम के चिकित्सकों ने कोरोना की जांच के बाद भर्ती करने की बात कही। ऐसे में रजनी ने जिला चिकित्सालय में जांच कराई, लेकिन रिपोर्ट उन्हें एक सप्ताह बाद 4 अगस्त को मिली, जिसके बाद उन्हें बीसीएम अस्पताल में भर्ती कराया जा सका। अपराधियों के मनोबल को चूर करने के लिए जिले के पुलिस मुखिया आरपी सिंह ने अपराधियों के विरुद्ध कुर्की की कार्रवाई को इस्तेमाल में लाना शुरू कर दिया है। लूट, गोबद, चोरी में गैंगस्टर घोषित किए गए चार अपराधियों के घर कुर्की कर छह लाख बीस हजार की संपत्ति को जब्त किया गया है। महमूदाबाद के जहीर आलम और महोली के नरेंद्र से एक लाख चालीस हजार की एक एक बाइकें और कमलापुर के छोटा का निर्माणाधीन मकान जब्त किया गया, जिसकी कीमत पांच लाख रुपए है। एसपी के मुताबिक ऐसी कार्रवाई अपराधियों के विरुद्ध आगे भी जारी रहेगी।
सदना पुलिस ने पंद्रह हजार के दो और रेउसा पुलिस पच्चीस हजार के एक इनामिया अभियुक्त को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। अब इनके द्वारा अपराध से की गई कमाई की कुर्की की जाएगी। सदना थानाध्यक्ष संजय पांडे, दरोगा अनिल तिवारी के मुताबिक श्यामू और आजाद निवासीगण कोरीगंज जिला खीरी को गिरफ्तार किया, जिस पर चोरी व हत्या के प्रयास के मुकदमे दर्ज हैं। रेउसा थानाध्यक्ष नोबेंद्र सिंह सिरोही ने संजय उर्फ संजू चौहान निवासी तंबौर को गिरफ्तार किया, जिस पर चोरी, नकबजनी और लूट के केस दर्ज हैं। उन्होंने बताया कि अभियुक्तों को जेल भेजा गया है। खैराबाद और मिश्रिख पुलिस ने टॉप टेन लिस्टेड अपराधियों को गिरफ्तार करने में सफलता पाई है। थानाध्यक्ष खैराबाद अजय यादव ने बताया, तीन किलो गांजे के साथ ठोकरपुरवा निवासी रिंकू पुत्र जीवन लोध को दबोचा गया। वहीं मिश्रिख कोतवाल इंद्रजीत सिंह ने बताया कि जल्लाबाद तिराहे से छोटू निवासी संजराबाद को गिरफ्तार किया गया। दोनों को जेल भेजने की कार्रवाई की गई है। नाले में डूबे थान गांव निवासी 50 वर्षीय मूलचंद का शव ग्रामीणों ने ढूंढ निकाला है। मूलचंद्र सोमवार को जानवर चराने गए थे और पैर फिसलने से वह नाले में डूब गए थे। शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। सीतापुर में चोरों को पुलिस की जगह अब ग्रामीण पकड़ने का काम कर रहे हैं। सिधौली के मनिकापुर समीप हाईवे पर स्थित युवराज ढाबे पर खड़े एक ट्रक से दो चोरों ने पांच हजार रुपए और दो मोबाइल चोरी किए, जिसे खाना खा रहे ड्राइवर राकेश ने देखा तो वह ढाबे के कर्मचारियों के साथ दौड़ा और एक चोर को पकड़ लिया। चोर की पहचान मोहम्मद आफ्ताब निवासी अकोहरा सिधौली के रूप में हुई। आफ्ताब के पास से दो मोबाइल बरामद हुए। आफ्ताब ने बताया कि पांच हजार रुपए उसके फरार हुए साथी के पास हैं। मामले की तहरीर कोतवाली को दे दी गई है। इससे पहले भी कई चोरों को लोग पकड़ चुके हैं। सदना के धर्मापुर में एक कच्चे मकान की छत अचानक ढह गई, जिसमें गृहस्वामी राम भरोसे समेत कल्लू, गीता, दिव्या, संजय, गुड़िया, सनी व बिट्टू घायल हो गईं। घायलों का इलाज सीएचसी में जारी है। महोली विधायक शशांक त्रिवेदी से क्षेत्र की एक ग्राम पंचायत की महिलाएं मंगलवार को मिलने आईं और उन्होंने विधायक को समस्याएं बताई। विधायक ने एसडीएम महोली शशभूषण राय को मामले में कार्रवाई करने के निर्देश दिए। महिलाएं पट्टे की शिकायत लेकर आई थीं।
कोरोना काल में मानव के साथ ही पशु पक्षी भी व्याकुल हैं। पशु पक्षियों को राहत देने के लिए पशु सेवा समिति लगातार प्रयास कर रही है। मंगलवार को समिति ने शहर में बानर भंडारे का आयोजन किया। समिति के अध्यक्ष विजय सेठ ने बताया कि यह आयोजन गाजियाबाद की सुनीता सिरोही ने कराया है। इमलिया सुल्तानपुर थाना क्षेत्र के अम्बोआ ढकिया में चल रहे सर्कस के एक कलाकार की कुएं में गिरे मोबाइल को निकालने के दौरान मौत हो गई, जबकि उसके एक अन्य साथी को बेहोशी की हालत में बाहर निकाला गया। ग्रामीणों ने कुएं में जहरीली गैस की आशंका जताई है, जिससे राम रहीस निवासी इंदिरा नगर रामकोट की मौत होना बताया जा रहा है। वहीं संजय का उपचार चल रहा है। पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। बिसवां में दो और नए कोरोना के नए मामले मिलने से हड़कंप मच गया है। पॉजिटिव मिले मरीजों में एक लेखपाल समेत कमुआ गांव का ग्रामीण भी शामिल है। दोनों की एंटीजन रैपिड टेस्ट से जांच की गई थी। एसडीएम बिसवां सुरेश कुमार ने बताया कि कमुआ को हॉट स्पॉट बनाया जाएगा। तमाम हिदायतों के बाद राम भक्तों ने जश्न मनाने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। भाजपा नगर अध्यक्ष आकाश बजरंगी के नेतृत्व में 2100 दिए शहर के तानसेनगंज, गदियाना, मछली मंडी व आलम नगर में बांटे गए। इस दौरान नगर महामंत्री विक्रम सिंह, उपाध्यक्ष देवांश भदौरिया, नगर मंत्री राजवीर वाल्मीकि, नगर कोषाध्यक्ष अंकित श्रीवास्तव व शिवांशु मिश्रा मौजूद रहे। यह था आज का खबरनामा। देखते रहिए आई इंडिया। मुझे दीजिए इजाजत। शुभ रात्रि, शब्बा खैर।
आज के खबरनामा के प्रायोजक थे Shri Krishna group of institutions, Ahmednagar, Sitapur.